स्वाइक आप में से बहुत सारे लोग मुझे पुछते हैं कि बाई हमें भी बंगलादेश में MBBS कर दिया है उसका प्रोसीजर बताओ हमें तो आज की वीडियो सी के बारे में आज मैं आपको प्रोसीजर उसका बताता हूं सबसे पहले चलते हैं हम कटिंग करके आते हैं उसक किस तरह से करेंगे लेकिन कौन से सबसे मतलब क्या प्रोसीजर क्या है बंगलादेश में MBBS करने का वो मैं आपको आज बता देता हूं प्रोसीजर फुल डिटेल में आपको कैसे कैसे करनी है बंगलादेश में MBBS पूरा गाइड कर देता हूं सबसे पहला और में क्राइडि के physics, chemistry और bio में 60% के ऊपर होने चाहिए या 60% होने चाहिए आप admission ले सकते हो उसके बाद जो main criteria आता है वो है हमारा NEET, NEET qualify करना सबसे must है अभी, without NEET तो आप कहीं पे भी foreign में admission नहीं ले सकते हो, NEET qualify करने के लिए journal के लिए आराउंड 150 marks है में भी मुझे पूरा clear पता नहीं है और जिनकी categories है उनका आप check कर लोगों कितने marks हैं कितने marks पर qualify होता है तो NEET qualify होना must है यह दो चीज़े आगी सबसे main criteria है यह अगर आपके clear है 12th के बाद 2 साल का gap ना हो और NEET qualify हो तो आप बिल्कुल इजी admission ले सकते हो मतलब कोई भी इशू नहीं आएगा उसके बाद अब हम वारबाद आ जाता है अगर आप NEET जब clear हो जाती है qualify हो जाती है नीट उसके बाद हमें क्या कर रहा है NEET qualify करने के बाद आप बंगलादेश में अगर admission लेना चाहते हो तो सारे medical colleges जो MCI के recognized medical colleges है सब को एक बार देखो जितने भी medical colleges है आप खुद research करो कौन सा अच्छा है किसका hostel वेरा आचा है कितना दूर है डाका से best medical colleges की मैंने वीडियो बना के रखी हुई है with fees अगर आपको देखनी है तो आई-card में मैं उसका link दे रहा हूँ वह आप देख लेना बाद में तो आपको सारे colleges चेक करने के कौन सा best medical college है बंगलादेश में और सारे colleges को अपने आप से खुद research करना है कि कैसे कैसे colleges है कैसा hostels वेरा है कहां पर डाका से कितना दूर है यह सारे चीज़ें देखनी है अभी का एक ऐसा scene है कि अभी आप बंगलादेश का tourist visa लगा के आप बंगलादेश आके अपने colleges चेक नहीं कर सकते हो क्यूंकि अभी covid है उसके चक्कर में tourist visa बंद हुए या तो आपका student visa पे आप आ सकते है या कोई business visa है तब ही आप आ सकते हो अधर्वाइस tourist visa लगनी रहा है तो इसलिए आपको internet पे सर्च करना पड़ेगा कौन सा अच्छा college है कौन से अच्छे है आपको कौन सा suit करता है किसकी अच्छी fees है जो आपके budget में आती है तो उसी साब से आप select कर लो college अब ये चार चीज़े clear हो गई ही उसके बाद आपको Bangladesh High Commission की site पे जाना है वहां से form download कर गया वह ऐसे है आपका कि आप आपका रास्ता खुल गया बंगलादेश कहीं पर भी admission ले सकते हो इक्विलेंच certificate पाने के बाद आपने क्या करना है कि जो बंगलादेश में आपने college select किया हुआ है उस college में आपने message करना है कि सर हमें admission लेनी है आप हमें offer letter देजिए वह आपक साल में आपको कितना पैसा लगेगा फर्स्ट यर में आपको कितना पे करना है 40-50% होता है college किसी college की फीस है तो 15,000 आपको first year में पे करना पड़ता है या 15,000 फर्स्ट यर में पे करना पड़ता है और जो offer letter होगा उस पे आपको मतलब उन्होंने कहा होता है कि within 2-3 days में या 1 तो अगर आप लेट कर दें तो आप लेट करोगे तो आपको वो सीट रिजर्व नहीं रखेंगे, जब अगर आप पैसा डालोगे उसी के बाद ही वो उन्होंने सीट अपकी रिजर्व करनी है और आपको एडमिशन मिल पाएगी, उसके 2-3 weeks या 4 weeks, within a month आपको जो first payment है 15,000 य यह सारी चीज़ें होगी, उसके बाद आपको जब college से admission letter मिल गया, आपको admission letter मिल गया, college से आपने फिस वरा जमा करा ली, आपकी seat यहां पर reserve हो गई है, उसके बाद वही college का admission letter और अपने जो attested documents है, 10th 12th के, वो आपने लेके जाने हैं, बंगलादेश high commission में, वहां से आपन renew करना पड़ता है, वो भी free of cost होता है, बंगलादेश का आपने student visa लगाया, और उसके बाद आप बस बंगलादेश का student visa लगाओगे, within one week or two weeks आपका visa आजाएगा, और उसके बाद आप बंगलादेश आजाओगे, बंगलादेश आते ही आपने डाका में आना है, या जहां आपका पोर्ट होगा या फिर आप बाईयर आओगे तो डाका ही आओगे, वहाँ से सीधा अपने अपने colleges आजाओ, यही चीज़े हैं सारी जो आपको बंगलादेश में MBBS करने के लिए चाहिए, नीट क्वालिफाई होना चाहिए, और उसके बाद 12th के बाद दो साल से वीडियो बनाके रखी हुए, फिर आपने से काफी सारी लोग मुझे आते हैं, आखे पूछते हैं के बाई, हमें कौन सा best consultant कौन सा रहेगा, हमें कौन सा best medical college कौन सा रहेगा, देखो, best consultant मैं यहाँ पर बतानी सकता हूँ, उसका phone number, लेकिन अगर आपको किसी को genuine कोई real बंद जो अच्छे वाला है, तो मैं आपको नंबर दे दूँगा, और आप उनसे admission करा सकते हूँ, क्योंकि consultancy में भी बड़े जोल होते हैं, यहाँ पर यह पैसा वेरा लेके फिर निकल जाते हैं, colleges में पैसा पहुंचता नहीं है, यह होता है, बाद में admissions कैंसल हो जाती है, बच् आपके साथ के कोई और दोस्त हैं, जो बंगला देश आना चाहते हैं, वीडियो करने के लिए, उनको यह वीडियो शेर कर दो, और फिर कभी किसी और ने वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं, अल्ला हाफिज